क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं दस अप्रैल का current affair हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में और UPSC UPSC का EPFO other state PC examination से संबंधित। जो हमारे आज के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो हैं विश्व स्वास्थ्य दिवस जो अभी सात अप्रैल को था, पर भारत का, भारत की कितनी जीवन प्रत्याशा यानी कि लाइफ एक्सपेक्टेंसी, जो बच्चा World Health Day पर पैदा होगा वो कितने साल जिएगा। पूरे वर्ल्ड का अगर देखें एवरेज तो उससे भारत में जो जन्मा बच्चा है World Health Day वाले दिन उसकी जो है लाइफ एक्सपेक्टेंसी कम है। ठीक, बाकी अभी विस्तार से जानेंगे। Anamaya, Anamaya जो है Tribal Health Collaborative है, इसके बारे में पूरा जानें क्या है। Convalescent plasma, ठीक, ये एक तरीके की थ्योरी होती है कोविड से निपटने के लिए, और प्लाज्मा जो है ब्लड का जो लिक्विड वाला हिस्सा होता है उसको प्लाज्मा बोलते हैं। ठीक, तो क्या है, कैसे थ्योरी, कैसे ये मदद करती है, थेरेपी है ये जो कोविड से निपटने के लिए, समझेंगे। आगे ये है कि Film Certificate Appellate Tribunal, इसको जो है एक ऑर्डिनेंस लाके सरकार ने कर दिया है ध्वस्त, यानी कि रिपील। ठीक, और बाकी अगला जो हमारा टॉपिक है वो है Opium Poppy Straw. ठीक, Opium Poppy Straw, इसमें भी अब प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, इसको भी जो है अब नए तरीके से सीपीएस होता है, बताएंगे क्या है उसको, जो है उसके तरीके से इसको करेंगे। एक साल में कई सारी खेती होगी, एक ग्रीन हाउस गैस के ग्रीन हाउस के अंदर भी कर सकते हैं, मतलब पन्नी उन्नी लगा के आपने देखा होगा कहीं पे, उसके लगा के भी इसको जो है अब उगाया जा सकता है इंडोर। ठीक, तो ये सारी जानकारी थी। आज जो हमारा महत्वपूर्ण दिवस है वो है विश्व होम्योपैथी दिवस, दस अप्रैल को होता है। और आप लोग बता दें EPFO 2020 का हमारा जो है अभी लास्ट जो क्रैश कोर्स है वो चालू हो चुका है, और उसी, उसी में जो है टेस्ट सीरीज़ भी चालू है, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। UPSC 2021 के लिए भी जो है हमारा Complete Paid Group चल रहा है, ठीक, और उसकी टेस्ट सीरीज़ भी चल रही है, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। दोनों के लिए नंबर क्या है, सिर्फ ये दो नंबर eight five six four double eight zero five three zero और nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल करके आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। Test series, study material total और वन टू वन गाइडेंस, ये जो पूरा कॉम्बो है ये आपको यहाँ पे मिल जाएगा। टेस्ट सीरीज़ में सिर्फ जो है आपको टेस्ट सीरीज़ मिलेगी और उसी से रिलेटेड जो आपके डाउट्स होंगे उनको क्लियर किया जाएगा। ठीक, इंडिया की life, life expectancy, life expectancy World Health Day 2021, ठीक, विश्व स्वास्थ्य दिवस 2021 पर भारत की जीवन प्रत्याशा क्या है। ठीक, अभी एक नया ये आया है, रिसेंट स्टडी हुई है इसमें, और S R S base sample registration survey base जो है एक रिपोर्ट आई, क्या इसका नाम है एब्रिज्ड लाइफ टेबल्स 2014-2018 तक of the census and registrar general of India. अब इसमें ये कह रहा है कि भारत में कोई एक बच्चा जन्म लेता है सात अप्रैल 2021 को, तो वो जो है एस्टिमेटेड है कि उनहत्तर साल चार महीने जिएगा, यानी कि sixty nine months, sixty nine years four months. ठीक, अब जो पूरे वर्ल्ड का एवरेज देखें तो वो है seventy two point eight one years. ठीक, छत्तीसगढ़ में जो है यही है sixty three and seven months. ठीक, आपका यूपी में कितना है? सिक्सटी सिक्स बर्थडे अपना मना सकता है। ठीक, हर कोई जो है सात अप्रैल को ही पैदा हो रहा है दो हज़ार इक्कीस में। मध्य प्रदेश वाला सड़सठवां बर्थडे बना सकता है। तो यहाँ पे ख़राब कौन सा हुआ यूपी और एमपी में से बताइए। ठीक, सामने सामने फैक्ट है, बस जानना चाह रहा हूँ कि आप लोग समझ कितना रहे हो। एटलीस्ट थर्टी थ्री परसेंट जो है यहाँ पे देखिए, हर हज़ार बच्चों में से जो लाइव बर्थ लिया है बच्चों ने, उसमें से तैंतीस ऐसे बच्चे होंगे जो अपना पहला बर्थडे नहीं मना पाएंगे। बड़ा अजीब सा ये फैक्ट लगा, बट जो दे रखा वो मैं बता रहा हूँ। मतलब ये कह रहे हैं कि जो सात अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को कोई बच्चा पैदा हो रहा है मान लीजिए, तो वो अगला जो है वर्ल्ड World Health Day नहीं मना पाएगा। मतलब डेटा को प्रेजेंट करने का एक अलग तरीका है। तैंतीस लोग, तैंतीस बच्चे मतलब उससे पहले ही जो है दुनिया से चले जाएंगे। पेरेंट्स जो दो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में है, असम और अरुणाचल, उनके साथ भी यही होगा, मतलब वो अगला पहला बर्थडे नहीं मना पाएगा वो, ये वाली चीज़ है। लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो कम हो रही है वो पोल्यूशन उसका एक बहुत बड़ा कारण है, और क्वालिटी जो लाइफ है, जो गुणवत्ता है जीवन की, वो चिल्ड्रन में सफ़र हो रही ज़्यादातर, और दो साल तक कम हो जाएगी अगर इसी तरीके से, दो साल छः महीने तक कम हो जाएगी, मतलब ढाई साल तक अगर इसी तरीके से टॉक्सिक एयर होती रही। और इंडिया का आप देख ही रहे हो उधर पी एम टू पॉइंट फाइव वाला जो कंसनट्रेशन है वो लगातार अभी स्टेट ऑफ ग्लोबल एयर दो हज़ार बीस वाली जो रिपोर्ट आई उसमें भी दिखाया है कि हमारे यहाँ ज़्यादातर जो सिटीज़ हैं वो सब में पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है। दो हज़ार बीस में अभी I Q Air's world quality report आई, उसमें से दुनिया की पचास मोस्ट पॉल्यूटेड सिटीज़ में से पैंतीस इंडिया की थी। ठीक, इंडिया चाइल्ड जो का जो है, इंडिया में जो बच्चा है, इंडिया का जो बच्चा है वो छियासठ साल और आठ महीने यानी sixty six years and eight months जिएगा। ठीक, और सेलिब्रेट कर पाएगा सिक्सटी सेवन्थ बर्थडे। मतलब ये थोड़ा सा मतलब हो सकता है सिक्सटी सेवन्थ के बियॉन्ड वो जी ना पाए, ये कहने की बात है। मतलब और ये किसने डेटा बताया बताया है, ये यहाँ पे देखने वाली चीज़ है कि union ministry of earth sciences ने बताया, हेल्थ मिनिस्ट्री ने बताया कि इस तरीके से करेगा। क्यों? क्योंकि ये क्लाइमेट चेंज पे जो हो रही है, इनका असेसमेंट है, मूल्यांकन है, उसके अनुसार बता रहे हैं। पॉल्यूशन से रिलेटेड बात हो रही है तो इसलिए मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज का यहाँ पे जिक्र आया है। ठीक, और जो चाइल्ड है वो will not live till the last decade of and polluted air. Pollution की वजह से काफ़ी इंडोर आउटडोर की वजह से बच्चों की जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है वो कम हो जाएगी। ठीक, अगला जो हमारा टॉपिक है वो है आपका जनजातीय स्वास्थ्य सहयोग Anamaya. जनजातीय स्वास्थ्य सहयोग Anamaya. अच्छा, ये आप कोई बता सकता है इकोनॉमिक सर्वे के जरिए कि कितना आईएमआर यानी इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट और कितना एमएमआर चल रहा है? ये आपका क्या है, मैटरनल मोर्टेलिटी रेट। ठीक, और कोई क्या ये भी बता सकता है कि मोर्टेलिटी, ये क्वेश्चन किसी ने मुझसे पूछा था पेड ग्रुप में, और मॉर्बिटी मॉर्बिडिटी मॉर्बिडिटी में डिफरेंस क्या क्या है? ठीक, चलिए बताइएगा इसको। देखिए, Anamaya tribal health collaborative, टी एच सी जो है मतलब Tribal Health Collaborative है, ये इसको लॉन्च किया मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ और मिनिस्ट्री ऑफ Tribal Affairs ने मिलकर, ठीक। और ये एक तरीके का सहयोग है और इसमें कई सारे लोग हैं, ठीक है। ट्राइबल अफेयर्स भी है, हेल्थ मिनिस्ट्री भी है, पिरामल फाउंडेशन भी है, देखा होगा आपने इसका symbol, Bill Gate Bill and Melinda Gates का फाउंडेशन भी है। और ये मतलब कन्वर्ज करके जितने भी एफर्ट्स हैं सबके एफर्ट्स को कन्वर्ज करके जो गवर्नमेंट एजेंसी है, ऑर्गेनाइजेशन है, हेल्थ एंड न्यूट्रिशन से स्टेटस जो है सुधारना है ट्राइबल कम्युनिटीज़, जो ट्राइबल समुदाय हैं भारत में, सब लोग मिलो और ट्राइबल हेल्थ के लिए काम करो, ये इसका मेन मोटिव है यहाँ पर। और ये चालू होगा भैया पचास एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट ऐसे डिस्ट्रिक्ट होंगे एस्पिरेशनल वाले जो कि पचास ट्राइबल वाले, ठीक, और जिसमें कि बीस परसेंट से ज़्यादा एसटी की पॉपुलेशन होगी। एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट में पचास ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट ऐसे लिए जाएंगे जिसमें कि बीस परसेंट ज़्यादा एसटी पॉपुलेशन होगी और छः जो है हाई ट्राइबल पॉपुलेशन स्टेट से लिए जाएंगे ये, ठीक, डिस्ट्रिक्ट्स। और दस साल में देखा जाए तो इसी को जो है बढ़ा के एक सौ सतहत्तर ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट करने का लक्ष्य है, जो कि रिकॉग्नाइज किसके द्वारा किए जाएंगे, आपका ट्राइबल अफेयर मंत्रालय के द्वारा, ठीक। इसका एम क्या है कि भैया sustainable high performing health ecosystem बनाना है ट्राइबल्स के लिए, ठीक, स्थायी मतलब सतत हाई परफॉर्मिंग, ठीक, बनाना है, हेल्थ चैलेंजेस को जो है पिछाड़ देना है ट्राइबल्स के लिए। देखिए कुछ और जो इनिशिएटिव आदिवासी समुदायों से संबंधित कुछ अन्य जो पहले करी गई हैं वो उसमें से एक ये है आदिग्राम्स। आदिग्राम्स का एक तरीके का पोर्टल है, पोर्टल है आपका, और ये डेटाबेस है। यहाँ पे डेटाबेस मिलता है, ट्राइबल अफेयर्स के को मिलता है, आपका स्टेट के जो ट्राइबल डेवलपमेंट वेलफेयर डिपार्टमेंट है वहाँ से जो डेटा आता है, उन सबको आप देख सकते हो, इंटरेक्ट कर सकते हो, विश्लेषण कर सकते हो, और मतलब कि किस हिसाब से स्कीम का भौतिक और वित्तीय जो इन्फॉर्मेशन प्रोग्रेस चल रही है। तो एक तरीके से डेटा बैंक है आदिग्राम, जिसका फुल फॉर्म क्या है, आदिवासी ग्रांट्स मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक। अगला क्या है, spring initiative, thousand spring initiative. अगर ये क्वेश्चन आ जाए तो ये ट्राइबल एरिया से संबंधित है। ट्राइबल एरिया में कई सारे ऐसे एरियाज हैं जहाँ पे हमेशा पानी बहता रहता है झरनों में, उनको वहाँ से पानी उठाकर ऐसी जगहों पे डालना जहाँ पे पानी जो है स्कार्स है ट्राइबल एरियाज में, ठीक। तो ये ध्यान रखेंगे आप, थाउजेंड स्प्रिंग इनिशिएटिव किससे, ट्राइबल एरिया संबंधित है, जहाँ पे हमेशा बहने वाले झरनों से पानी निकाल कर जहाँ पे नेचुरली स्कार्सिटी है वाटर में ट्राइबल एरियाज में, वहाँ पे भेजना है। ट्राइबल हेल्थ सेल, ठीक, देखो ये वाला इंपॉर्टेंट है spring initiative. Tribal health cell जो है आपका जनजातीय स्वास्थ्य निकाय, ये ये मतलब हेल्प करेगा सेंट्रल मिनिस्ट्री और स्टेट गवर्नमेंट्स को, और फैसिलिटेट करेगा, स्ट्रेंथन करेगा कि प्राइमरी हेल्थ केयर जो सिस्टम होते हैं पी एच सी, ठीक, प्राइम सबसे पहले मतलब कोई बीमार पड़ता है तो यहाँ जाएगा, फिर उसके बाद जाता है सी एच सी यानी कि आपका कम्युनिटी हेल्थ सेंटर, फिर वहाँ से आप जाते हो डिस्ट्रिक्ट पे, ठीक। तो ये वाली चीज़ है, तो इन्वेस्ट कर सकता है प्राइमरी हेल्थ केयर सिस्टम और इन्वेस्ट करे ट्राइबल हेल्थ रिसर्च में, ट्राइबल हेल्थ सेल का ये कार्य है, ठीक। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है, अच्छा ये तो होगी बात, अब इससे क्वेश्चन आप लोग के ये है, ट्राइफेड क्या है, ये मैं पहले कई बार बता चुका हूँ, जिन लोगों ने लिख लिया वो ठीक है, जिन लोगों ने नहीं लिखा है वो लोग इसके बारे में आज ज़रूर लिखेंगे कि ट्राइफेड क्या चीज़ है, ठीक। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है Convalescent plasma संबंधित। देखिए अब क्या हो रहा है कि पीछे ये संदर्भ क्या है समझ लेते हैं। पीछे गुड़गांव में कोविड के बहुत ज़्यादा केसेस बढ़े, ठीक। अब क्या हुआ, लोगों जब कोविड के जो जो लोग मरीज होते हैं उनको ट्रीटमेंट करने के लिए हम लोग Convalescent plasma देते हैं, ठीक। इसको डायग्राम, तो अब उसकी डिमांड बढ़ गई लेकिन सप्लाई जो है वो कम है, ठीक। लोग जो है प्लाज्मा डोनेट नहीं कर रहे हैं, आगे नहीं आ रहे हैं, मतलब हिचक रहे हैं। प्लाज्मा थेरेपी क्या होता है, प्लाज्मा पहले से समझ लीजिए प्लाज्मा क्या है। प्लाज्मा जो ब्लड का लिक्विड वाला पार्ट होता है वो प्लाज्मा है, सिंपल सीधी बात। और इसमें से जो है आपका Convalescent plasma जो होता है उसको हम निकाल लेते हैं ब्लड ऑफ द पेशेंट, ऐसे पेशेंट से, ठीक। यहाँ पे देखते हैं, देखिए ये बंदा है, इसको कोविड हो गया है, ठीक, और ये वो बंदा है जो कोविड से उबर चुका है, रिकवर हो चुका है, कम से कम पीछे 28 दिन से इसके अंदर कोई भी सिम्टम नहीं दिखा है। जब से ये रिकवर रिकवर हुआ है, जब से इसकी जो है रिपोर्ट आई है निगेटिव, पहले था फिर रिकवर हो गया। जब ये बंदा रिकवर हो रहा होता है तो इसके ब्लड में कई सारे एंटीबॉडीज़ बनते हैं, उन एंटीबॉडीज़ को निकाल लेते हैं हम और जो है वो मतलब प्लाज्मा में आ जाते हैं वो एंटीबॉडीज़। और ये जो प्लाज्मा है ये अगर हम इस वाले व्यक्ति में डाल दें जिसको कोविड हुआ है, ये वाला प्लाज्मा, तो इसके अंदर एंटीबॉडीज़ बढ़ जाएंगी जो कि इसकी प्रतिरोधक क्षमता जो है, इम्यूनिटी क्षमता जो है कोविड से लड़ने के लिए बढ़ा देगी और ये जल्दी उबर पाएगा ये बंदा भी। तो ये एक तरीके का प्लाज्मा थेरेपी कहलाता है, Convalescent plasma थेरेपी, जिसके जरिए कोविड नाइन्टीन के पेशेंट को ठीक किया जा सकता है, ठीक। ये समझ में आ गई आसान भाषा में, ये यहाँ पे बताया जा रहा है। और अच्छा इसमें एक चीज़ और भी है, जब प्लाज्मा निकाल लेते हैं फिर बाकी डोनर के ब्लड से, फिर उसके बाद जो बाकी ब्लड होता है वो वापस कर दिया जाता है, ठीक। एंटीबॉडीज़ जो है मतलब उसमें प्लाज्मा में होती हैं जो कि हेल्प कर सकती हैं रिकवर जल्दी होने में। ये थेरेपी इन्वॉल्व करती है प्लाज्मा जो कि कोविड नाइन्टीन वाले में डाल दिया जाए, ट्रीटमेंट ऑप्शन है। मतलब को उसका डॉक्यूमेंट मतलब ये होना चाहिए कोविड जिससे भी हम ले रहे हैं वाला प्लाज्मा, वो कोविड नाइन्टीन की निगेटिव रिपोर्ट आ गई हो और पीछे 28 दिन में उसके अंदर कोई भी सिम्टम ना दिखा हो। रिस्क इसमें देखिए बहुत कम है, ठीक। ब्लड जो है वो यूज़ किया जाता है कई ट्रीट करने के लिए कई सारी कंडीशन में, और ये बहुत सेफ़ है। Convalescent plasma भी जो है अभी वैसे इसका टेस्ट नहीं हुआ, लेकिन रिस्क बहुत ही लो है इसमें, ठीक। आप आराम से करिए, कोई दिक्कत नहीं है। Convalescent plasma थेरेपी कुछ रिस्क जो हो सकते हैं भाई, एलर्जी हो जाएगी, लंग डैमेज, डिफ़िकल्टी ब्रीदिंग और इन्फेक्शन हो सकते हैं, H I V, hepatitis B है, हेपेटाइटिस सी वाला, लेकिन मतलब ओवरऑल देखा जाए तो ये लो है रिस्क काफ़ी। और डोनेटेड ब्लड जो भी होता है must be tested for safety, वो तो होना ही चाहिए भाई, किसी के ब्लड चढ़ा रहे हो तो आ, उसको एक बार टेस्ट तो करोगे ना यार, ऐसा तो नहीं कि एच वाला ब्लड चढ़ा दे रहे हो, ठीक। तो ये वाली बात है। Some people may have mild complication, कुछ के अंतर्गत अंदर जो है कुछ कुछ कॉम्प्लिकेशन हो सकती हैं, समस्याएं आ सकती हैं, बट ओवरऑल देखा जाए तो ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत ज़्यादा वो जो लाइफ थ्रेटनिंग वाली बात है, कुछ में हो भी सकती है, ठीक। तो ये डिनाई ना करते हुए ओवरऑल इसको सेफ बताया गया है, ठीक। और बाकी जो है आप लोग से क्वेश्चन यही है सिंपल सा, मैंने पूछा भी था पहले पेड ग्रुप में अभी, आर टी पी सी आर क्या चीज़ है और इसका फुल फॉर्म जरूर लिखिए, ठीक। और आर एन ए और डी एन ए के बीच में डिफरेंस ज़रूर आप लोग को आज होमवर्क में करना है, ठीक। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है फिल्म प्रमाणन अपीलीय अधिकरण जो था FCAT यानी Film Certificate Appellate Tribunal, ये रिपील कर दिया है गवर्नमेंट ने, एबॉलिश कर दिया है इसको, और एक नया ऑर्डिनेंस ला के अध्यादेश, ठीक। सेंट्रल गवर्नमेंट लाएगी तो आर्टिकल नंबर एक सौ तेईस के अंतर्गत प्रेसिडेंट लाती है ऑर्डिनेंस, लाता है ऑर्डिनेंस, और गवर्नर जो है वो आर्टिकल नंबर 213 के अंतर्गत अध्यादेश लाते हैं, यानी कि ऑर्डिनेंस, ठीक। ऑर्डिनेंस की मैक्सिमम क्या एज होती है? Six weeks plus six months, ठीक। ऐसा क्यों है बताइए, ठीक। अब देखिए FCAT में क्या होता था, एक तो होता है CBFC, आप लोगों ने नाम सुना होगा। तो ये क्या है, फिल्म को सर्टिफिकेशन देती है, जिसमें आपने देखा होगा यू है, ठीक, एक होता है यू जी होता है, एक होता है ए, ए वाला तो सबको पता होगा, ठीक, क्योंकि ज़्यादातर लोग तो एटीन प्लस है ना यहाँ पर। तो यू वाला है, इसको कोई भी देख सकता है। यू जी वाला होता है मतलब प्लस ये ट्वेल्व भी इसको बोल देते हैं, मतलब पेरेंट्स के गाइडेंस के अंतर्गत बारह साल के ऊपर वाले बच्चे देख सकते हैं, और एडल्ट जो होते हैं वो अट्ठारह साल के ऊपर वाले बच्चे देख सकते हैं, ठीक। और एस जो होता है वो स्पेसिफिक होता है, किसी डॉक्टर के लिए बना है, इंजीनियर के लिए बना है, तो ये स्पेसिफिक कैटेगरी होती है। ये सारे सर्टिफिकेशन देता है CBFC, ठीक। और इन जो सर्टिफिकेट है, कई बार ऐसा होता है कि फिल्म मेकर को लगता है कि यार इसने आ, मतलब जो हम चाहते थे वाले सीन भी काट दिए, और जो हमको सही लग रहे थे इमरान हाशमी वाले सीन बहुत ही सिंपल से सीन थे, पता नहीं उसको क्यों काट दिया, इस टाइप के। इमरान हाशमी पर्टिकुलर नाम मैंने लिया, लेकिन मतलब उनसे नहीं, और भी बहुत गंदगी आजकल फैला रहे हैं लोग। तो ये वाली चीज़, मतलब ये नहीं है सिनेमा के नाम पे आप कुछ भी नहीं कर सकते हो, ये चीज़ थोड़ा देखने वाली बात है। समाज में एक्सेप्टेंस होना ज़रूरी है, आप ज़बरदस्ती दिखा दिखा के समाज में ज़बरदस्ती एक्सेप्टेंस नहीं दिला सकते, ठीक है ना, ये ये चीज़ है। बाकी जो एक मुद्दा होता है कि भैया सेक्सुअल एजुकेशन होना चाहिए, उसको सेक्सुअल एजुकेशन देने के लिए एक अलग क्लास भी हो सकती है, ठीक, एक तरीका होता है पढ़ाने का, ऐसे बिल्कुल सीधा प्रैक्टिकल दिखाने का ज़रूरत नहीं है, ठीक। तो मेरी बात आप लोग सभी लोग एटीन प्लस हैं, समझ रहे होंगे इसको जो है वैसे ही लीजिएगा जैसे बताया गया। तो ये वाली चीज़ें फिल्म मेकर हमेशा कई बार ये हो जाते हैं कि इनसे कि इन्होंने काट दिए सीन नहीं होना चाहिए, तो उनको किसी बात पे विवाद हुआ तो वो अपील कर सकते थे FCAT के पास में जाके, ठीक, Film Certificate Appellate Tribunal के पास में। अब क्या हुआ है कि अब ये तो हो गया है रिपील, ठीक। सिनेमेटोग्राफ एक्ट के अंतर्गत ये वाली जो संस्था थी ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी थी और ये अर्ध न्यायिक बॉडी भी हुई। क्यों? क्योंकि ये जो सिनेमेटोग्राफिक एक्ट है उसको इंटरप्रेट कर रहा है, तो अर्ध न्यायिक बॉडी यानी कि क्वासाई जुडिशियल बॉडी भी हुई थी। अब इसको रिपील कर दिया गया, तो अब फिल्म मेकर कहाँ जाएंगे? हाई कोर्ट के पास जाया करेंगे। अगर उनको कोई भी CBFC के द्वारा दिए गए और या फिर जो कोई सीन कटपट हो गया है या फिर जो सर्टिफिकेट दिया गया है वो पसंद नहीं आता या फिर कोई भी बात लगता है, तो अपील यहाँ पे होगा हाई कोर्ट पे, ठीक। पूरा मैंने आपको यहाँ पे जो है बता दिया। अब आप लोग को जो है यहाँ पे समझा देता हूँ फैक्ट्स। देखिए सिनेमेटोग्राफ एक्ट जो है उन्नीस सौ बावन के अंतर्गत अभी कुछ अमेंडमेंट लाया गया, ये अध्यादेश लाए हैं। अध्यादेश का नाम क्या है? Tribunal reforms rationalisation and conditions of service ordinance 2021, ठीक। अब इसको और उन्होंने कई सारे वर्ड हटा भी दिए ट्राइबल वाले और उनको रिप्लेस भी कर दिया है, ठीक है। और FCAT जो है स्टैट्यूटरी बॉडी थी, ministry of information and broadcasting के अंतर्गत उन्नीस सौ तिरासी में आया था और सेक्शन फाइव डी जो है सिनेमेटोग्राफ एक्ट उन्नीस सौ बावन उसके अंतर्गत था। ये मेन जॉब इसका यही था कि सिनेमेटोग्राफ एक्ट के अंतर्गत सर्टिफिकेट देना, CBFC और कोई भी अगर मतलब गुस्साया हुआ है CBFC के डिसीजन से तो वो जाता था FCAT के पास में। ट्रिब्यूनल को हेड करता है चेयरमैन और चार अदर, जो ये FCAT था उसको इसमें एक चेयरमैन होता था, चार अदर मेंबर्स होते थे, एक सेक्रेटरी अपॉइंटमेंट किया जाता था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। ट्रिब्यूनल का हेडक्वार्टर था न्यू दिल्ली में। इसका सिग्निफिकेंस यहीं पे यहाँ पे ये है कि अब जो सर्टिफिकेट है, अब देखो यहाँ पे सिस्टम क्या है कि जो भी फिल्म बनती है उनको सबको CBFC जो है अपना सर्टिफिकेट देती है, जिसको भी पब्लिकली किसी भी तरीके से, चाहे थिएटर में, चाहे टेलीकास्ट में, टीवी में जो है आपके ये आते हों, तो उनको CBFC से सर्टिफिकेट लेना पड़ता है, ठीक। सर्टिफिकेट जो CBFC है उसमें एक चेयरमैन होता है, तेईस मेंबर होते हैं। ज़्यादा मेंबर चाहिए, ज़्यादा पिक्चरें देखनी है ना, तो ये वाली बात है। और इसमें चार कैटेगरी होती है। यू होता है जिसमें सारे एज वाले देख सकते हैं, यू ए होता है, सॉरी मैंने ऊपर यू जी लिख दिया था, तो उसमें बारह साल के ऊपर के बच्चे देख सकते हैं और पेरेंटल गाइडेंस के बाद, ठीक है। और जो है ए वाले तो सबको पता ही है, उसमें तो कुछ बताने की जरूरत नहीं। एस वाला जो है स्पेशलाइज ग्रुप होता है इंजीनियर, डॉक्टर, साइंटिस्ट के लिए। CBFC अगर कोई डिनाई कर दे सर्टिफिकेशन या फिर कोई और वाद विवाद कुछ भी हो जाए, उससे लोग गुस्सा हो जाए फिल्म मेकर, तो वो FCAT के पास जाते थे। और ज़्यादातर ये देखा गया था कि भैया अब ये समझ लो कि film maker FCAT वाले को कुछ पैसा खिला देते होंगे या जो भी है, मतलब।
ज़्यादातर ये देखा गया था कि भैया जो सी बी एफ सी का डिसीज़न होता था वो एफ सी ए टी जो है पलट देती थी, ठीक, और फिल्म मेकर्स के जो है उसमें डिसीजन सुनाती थी। अब क्या है, अब एबॉलिशन हो गया तो फिल्म मेकर जो है अब हाई कोर्ट जा सकते हैं, ठीक, ना कि एफ ए सी ए टी, क्योंकि वो है ही नहीं एफ सी ए टी। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है Opium Poppy Straw. अब ये जो है एक तरीके से क्या है, उसको बोलते हैं अफीम, अफीम की खेती है ये, ठीक। यूनियन गवर्नमेंट ने अभी कहा है कि प्राइवेट सेक्टर को अब हम इसमें भी लाएंगे और प्रोडक्शन, कमर्स प्रोडक्शन करेंगे, कमेंस करेंगे प्रोडक्शन का कंसनट्रेटेड पॉपी स्ट्रॉ का, ठीक, कंसनट्रेटेड पॉपी स्ट्रॉ का होगा from Indian opium crop. Indian की जो ओपियम क्रॉप है उसको कंसनट्रेटेड पॉपी स्ट्रॉ से हम बनाएंगे, ठीक, ताकि जो है अल्कोलाइड का, अब इसको ऐसे याद कर लो, अल्कोलाइड की जो है उपज है उसको बढ़ा सकें और मेडिसिनल, मेडिकल पर्पस के लिए भी यूज़ करें, ठीक। जैसे आप लोगों ने कोडीन नाम सुना होगा, कोडीन ये इसी से बनता है, ठीक। तो और अफीम वो वाली चीज़ वहाँ मत जाना, इसका मेडिकल यूज़ भी है, ठीक है। तो सेवरल कंट्रीज़ में एक्सपोर्ट भी कर सकेंगे। अभी हम लोग को इम्पोर्ट इम्पोर्ट भी करना पड़ रहा है, और जब हम इम्पोर्ट करते हैं तो हमारा क्या खर्चा हो जाता है, फॉरेक्स कम हो जाता है, ठीक। तो इसलिए फॉरेक्स को बचाना है, इम्पोर्ट कवर बढ़ाना है अपना, ठीक। इम्पोर्ट कवर क्या होता है ये बताइए, कई बार मैं पूछ चुका हूँ आप लोगों से, फिर से पूछ रहा हूँ, आज कई सारे क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, कई लोग नाराज़ थे, तो चलिए आज आंसर दीजिए, ठीक। की पॉइंट्स क्या है, कई सारी कंट्रियाँ जहाँ पे ये Opium Poppy क्रॉप को कल्टीवेट करने के लिए जो है अनुमति है, उसमें से इंडिया भी एक है, ठीक। वहाँ पे आप एक्सपोर्ट भी कर सकते हो, कल्टीवेट भी कर सकते हो, फसल उगा भी सकते हो, आप निर्यात भी कर सकते हो, ठीक, आप जो है एक्सट्रैक्ट भी कर सकते हो अल्कोलाइड की, उसमें से एक इंडिया कंट्री भी है। लेकिन इंडिया अभी एक्सपोर्ट नहीं कर रही है, आपका जो है सिर्फ जो है एक्सट्रैक्ट कर रही है अल्कोलाइड, वो भी ओपियम गम से। ओपियम जैसे ये है, इसके जो गम निकलता है उससे, गम जो है वो चिपचिपा टाइप का होता है उसमें। और ये फैसिलिटेट इसको कौन करता है, एट फैसिलिटीज़, उन फैसिलिटी पे ये निकाला जाता है, एक्सट्रैक्ट किया जाता है अल्कोलाइड, कहाँ जो कि कंट्रोल नियंत्रण किस पे हो, किसका होता है, revenue department in the finance ministry. ये इंपॉर्टेंट है। कई लोग अगर इसमें ऑप्शन अगर आप लोग को दिया जाता मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ, ठीक, या फिर कुछ और देते मिनिस्ट्री ऑफ agriculture, तो आप वो लगा देते, लेकिन ये कंट्रोल, ये जहाँ पे एक्स्ट्रा एक्सट्रैक्ट किया जा रहा है अल्कोलाइड, ये कंट्रोल की जाती है revenue department in the ministry of finance, ध्यान रखना है इसको, ठीक। It this entails farmer extracting gum by manually lancing the opium pots and selling the gum to the government factories. अब इसमें ये होता है कि फार्मर जो है अपना उन्होंने गम निकाला मैनुअली ओपियम पॉड से और उसको जो है गवर्नमेंट फैक्ट्रीज में भेज दिया। अब मिनिस्ट्री ने कहा है कि नहीं नहीं, अब नई technology पे जाते हैं और उन्होंने ट्रायल वायल भी कर लिया है दो प्राइवेट फर्म के साथ में। प्राइवेट फर्म जो है वो ये कह रहे हैं कि वो पार्टनर करेंगे गवर्नमेंट के साथ में और वो प्रोड्यूस करेंगे C P S concentrated poppy straw, और वो अल्कोलाइड भी निकालेंगे। और इस, इसमें, इसके लिए जो है अब क्या है कि प्राइवेट वाले आ रहे हैं तो कुछ लॉ में अमेंडमेंट करना पड़ेगा। वो लॉ कौन सा है? Narcotic drugs and psychotropic substance act 1985, ठीक। तो इसी के अंदर ये गत ये भी बताया जाता है कि भैया आप रख रहे हो इलीगल तरीके से, आपके पास लाइसेंस नहीं है तो आप पकड़े भी आ सकते हो, ठीक। जो इसमें एक, एक सलाहकार का यूज़ किया जाएगा, consultant will be required to help frame the modality. अब इसमें मॉडलिटीज़ कैसे क्या होनी चाहिए, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप इसमें ला रहे हैं, तो एक कंसल्टेंट से जो है कंसल्ट कर लिया जाएगा। सिंपल बात यह है। कौन से लॉ में अमेंडमेंट किया जाएगा? Narcotic drugs psychotropic substance act 1985। देखिए कंसंट्रेटेड पॉपी स्ट्रॉ क्या होता है, इसमें हम जब एल्कोलाइड का एक्सट्रैक्शन करते हैं तो करंट ओपियम क्रॉप से, तो क्या होता है कि C P F, C P S तो ज़्यादा मिलता है ओपियम कम से, लेकिन अगर हम इसको दो तीन बार, देखिए सिंपल ये समझ लेते हैं, यहाँ पे ये समझ लीजिए कि जो अभी ये कंसनट्रेटेड पॉपी स्ट्रॉ वाली जो technology है, मतलब इसके थ्रू हमने जब एल्कोलाइड को एक्सट्रैक्ट किया जो अभी ओपियम क्रॉप है उससे, तो हमने देखा कि काफ़ी ज़्यादा जो है सी पी एस आया ओपियम गम से, और ये पॉसिबल हो सकता है कि हम दो से तीन क्रॉप साइकिल एक साल में कर लें अगर हम C P S variety of seed जो है यूज़ करें, और ये ग्रो हो सकती हैं इंडोर ग्रीन हाउस में भी, ठीक है। तो पहले मतलब आप बाहर जैसे कर रहे थे नॉर्मली जो इंडियन ओपियम क्रॉप थी उससे कर रहे थे, आप सी पी एस का उपयोग करो, मेन बात है ये, इससे आपको जो है यील्ड भी ज़्यादा मिलेगा, ज़्यादा आप, आपको एल्कलॉइड मिलेगा, और जो है आप दो से तीन खेतियाँ भी कर सकते हो एक साल में। और ये अगर आप C P S variety of seed का यूज़ करते हो, और दूसरा कि आप इसको इंडोर ग्रीन हाउसेस में भी कर सकते हो। कई लोग आपने देखा होगा यार कि मतलब जो है ऐसे पन्नी चढ़ी रहती हैं, काफ़ी बड़े बड़े बने रहते हैं ना ऐसे, तो उसके अंदर क्या होता है टेम्परेचर मेंटेन रहता है काफ़ी, और गर्म जगहों पे भी काम हो जाता है उसमें अच्छा, ठीक। तो वहाँ पे भी आप उगा सकते हो। इंडियन ओपियम क्रॉप एकरेज जो है देखा गया है कि गिर रहा है लगातार, लेकिन सी पी एस का एक्सट्रैक्शन मेथड अगर हम यूज़ करें तो ये देखा गया है कि हम इंपोर्ट जो है वो कट करेंगे, और जैसे कि कोडीन का इंपोर्ट होता है मेडिकल यूसेज के लिए, उसको कट करके हम खुद एक्सपोर्ट भी कर सकेंगे, ठीक। पॉपी स्ट्रॉ जो होता है वो आपका, इसको और ओपियम स्ट्रॉ, क्रश्ड पॉपी, ये सब भी बोलते हैं। ये ओपियम पॉपीज से ही जो ऊपर फोटो दिखाया था ना, वो जो लहसुन जैसा दिख रहा था, वो ओपियम पॉपीज होती हैं, उन्हीं से निकाला जाता है, उनसे हार्वेस्ट किया जाता है इसको। वो जब वो फुली मैच्योर हो जाए, ड्राई हो जाए, ठीक, मैकेनिकल मीन से। और इसमें से लेकिन जो पॉपी सीड्स बन गई हैं उनको अलग कर लेते हैं, ठीक, पॉपी स्ट्रॉ निकाल लेते हैं, ये चीज़ है, ठीक। ज़्यादा इसमें जो है बस इतना ही समझने वाला है।
और पोजेशन सेल कुछ भी इस तरीके का है वो रेगुलेट करता है स्टेट गवर्नमेंट, ये ध्यान रखना, ठीक। कौन किसके पास रहेगा, कौन सेल करेगा, कौन यूज़ करेगा, ये सब स्टेट गवर्नमेंट बताती है, सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं, ध्यान रखना। पॉपी स्ट्रॉ जो है ये one of the narcotic drug के अंतर्गत ही आता है, जो ये 1985 वाला एनडीपीएस एक्ट है। अगर किसी के पास ये पाया गया जो या फिर बेचते हुए खरीदते हुए दिखा और अगर उसके पास लाइसेंस नहीं है, अथॉरिटी नहीं है, तो वो इस चीज़ मतलब इस एक्ट का वॉल्यूशन होगा, उसको जो है प्रोसिक्यूशन भी झेलना पड़ सकता है, ठीक। तो आज काफ़ी अच्छा ये टॉपिक था एनडीपीएस वाला, और इसी साथ आज का हमारा ये ख़त्म होता है। देखिए ये ओपियम की खेती जो है ये मेडिकल यूज़र्स में भी आती है काफ़ी, और वैसे इसका जो है एक ऑर्गेनाइज्ड क्राइम वाला एंगल भी है। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम मतलब इससे ड्रग्स बना के जो हमारे यूथ हैं वो सब बर्बाद हो रहे हैं, मतलब ज़रा ज़रा सा जो है नशा बस अच्छा इस नशे में ऐसा होता है कि मैंने आज तक नहीं किया है, ठीक, लेकिन मैं बता रहा हूँ इस नशे में ऐसा होता है कि जब ये चढ़ेगा खूब तेज़ फिर आप होश में रहेंगे नहीं, फिर ये जब नीचे आने लगता है तो और तलब मचती है कि भैया फिर से लो और फिर ऐसे जाओ। तो इसलिए हमेशा कभी कभी लोग बिल्कुल जो है वो हो जाते हैं, बिल्ला जाते हैं कि भैया ले चाहिए चाहिए, और बहुत मुंह मांगा पैसा लोग कमाते हैं। ये मतलब ठीक नहीं है इस। और ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के ज़रिए इसको जो है बिल्कुल संगठित जो है वो क्राइम बना दिया गया है, और इसका पैसा टेररिज्म में भी जा रहा है, तो आप इसको जो है ना करने दीजिए ना करिए, ठीक। तो अगला हमारा जो सेक्शन है वो है कि कौन बनेगा एस पी से, सिर्फ इसमें पढ़ते ही नहीं है, पढ़ने के अलावा ये भी देखते हैं कैसे एलिमिनेशन मेथड का यूज़ करते हुए किस तरीके से एग्जाम our में हमें क्वेश्चन को सही करना होता है। देखिए जो रेड सी है उससे संबंधित कौन से कथन सत्य हैं ये पूछा गया है। अभी लाल सागर हिंद लाल सागर हिंद महासागर का समुद्री जल क्षेत्र है जो अफ्रीका और एशिया के बीच स्थित है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। मैप अगर आप देख रहे हो तो आप इसको देखोगे कि भैया एशिया ऐसे करके है और आपका जो है ये हॉर्न, तो ये रेड सी बनाया जा, माना जाता है, ठीक, माना क्या जाता है, रेड सी नाम है इस रिवर का, महासागर का, ठीक। तो सॉरी रेड सी माना जाएगा। और इसके इसका जो है आप अगर इसके ऊपर जाओ नॉर्दर्न एंड पे तो दो गल्फ खाड़ियाँ मिलती हैं, गल्फ ऑफ अकाबा और गल्फ ऑफ सी सुइज, बिल्कुल सही है, जो कि मेडिटेरियन सी से जोड़ते हैं स्विस कनाल के थ्रू। अभी आपने देखा ही होगा एवर गिवन नाम से एक जो वेसल था वो फंस गया था, ठीक। और जो सैलिनिटी है, जो लवणता है आपकी रेड सी की, वो ज़्यादा होती है वर्ल्ड एवरेज जो है आपका, उससे ज़्यादा है चार परसेंट के करीब। तो ये भी बिल्कुल सही है, तीनों स्टेटमेंट सही है। अभी क्या हुआ है कि इसराइल ईरान का एक फाइटर जा रहा था, फ्रेटर जा रहा था, सॉरी फ्रेट वाला जहाज़ जा रहा था ये रेड सी के ज़रिए, तो उस पर इसराइल ने जो है हिट कर दिया। ऐसा इसलिए किया क्योंकि ईरान ने थोड़े दिन पहले जो है हिट किया था इसराइल के वेसल पे, ठीक। ईरानियन का जो वेसल था जिस पे हिट किया गया वह एनवी सर्विस नाम है, जिबूती के पास में।
ठीक, डिजिब्यूटी आप लोग देखो इस मैप को ज़रूर। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है आपका मधु क्रांति पोर्टल से संबंधित। मधु क्रांति पोर्टल से संबंधित, इसे मोदी जी ने लॉन्च किया है। ठीक, मोदी जी ने अभी लॉन्च किया मधु क्रांति पोर्टल और हनी कॉर्नर्स। देखिए गलत है स्टेटमेंट, एक्चुअली इसे नरेंद्र सिंह तोमर जी ने किया है, इसलिए ये वाला पहला स्टेटमेंट गलत है। अब पहला स्टेटमेंट अगर गलत हो गया तो आप अगर देखो ऑप्शन में तो ये गलत, ये गलत, ये गलत, तो बी वाला ऑप्शन हो जाएगा। लेकिन फिर भी हम दूस-, दूसरे और तीसरे को पढ़ेंगे जरूर। इसको ऑपरेट करता है national bee keeping and honey mission, बिल्कुल सही है। और डिजिटल प्लेटफॉर्म पर शहद और मधुमक्खी के छत्ते उत्पादन के ट्रांसेबिलिटी, ठीक, ट्रेसेबिलिटी स्रोत, मतलब इस ये है कि ये पोर्टल के जरिए आप जान सकते हो कि ये हनी आपका कहाँ से आया है, कहाँ से उद्गमित हुआ था वहाँ से। और बी हाई प्रोडक्ट जो है डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आप आराम से खरीद पाओगे, ये वाली बात है। दूसरा तीसरा स्टेटमेंट सही है। ये वाला जो मधु क्रांति पोर्टल और हनी कॉर्नर्स, इसको जो है लॉन्च किसने किया? नरेंद्र सिंह तोमर जी ने, ठीक, जो कि हमारे कृषि मंत्री हैं। तो इसी तरह प्रकार से हमारा आज का सेशन खत्म होता है। अगर आप लोग को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए और कमेंट जरूर करिए। आंसर्स आज बहुत सारे मैंने पूछे भी हैं, आप लोग को होमवर्क भी दिया, जरूर करिए, ताकि क्योंकि आप लोग जब इसको करते हो तो अपना दिमाग लगाते हो, दिमाग लगाते हो तो आप एग्जाम को क्लियर करने में अपनी जो है राह आसान बनाते हो। और आप लोगों को बता दें कि UPSC 2021 और EPFO 2020 का हमारा पेड ग्रुप चल रहा है, Complete Paid Group भी चल रहा है, टेस्ट सीरीज भी चल रही है। अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हैं तो eight five six four double zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल करके एडमिशन ले सकते हैं। चलिए फिर आपसे मुलाकात होगी अगले कल सुबह छः बजे, तब तक ले आप लोग से लेता हूँ अलविदा। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है।